आज है बीस मार्च दोहजार इक्यस मुरली का सार, मीठे बच्चे, तुम्हारा धंदा है मनुष्यों को सुजाग करना, रास्ता बताना, जितना तुम देही अभिमानी बनकर बाप का परिचे सुनाएंगे, उतना कल्यान होगा प्रश्न गरीब बच्चे अपनी किस विशेष्टा के आधार पर साहुकारों से आगे जाते हैं, उत्तर गरीबों में दान पुन्ने की बहुत शद्धा रहती हैं, गरीब भक्ती भी लगन से करते हैं, साक्षातकार भी गरीबों को होता है, साहुकारों को अपने धन का नशा रहता, पाप जास्ती होते, इसलिए गरीब बच्चे उनसे आगे चले जाते हैं, धार्ना के लिए मुख्य सार पहला देह अभीमान में आकर किसी भी प्रकार का फैशन नहीं करना है, जास्ती शौक नहीं रखने है बहुत-बहुत साधारन होकर चलना है दूसरा, आपस में बहुत-बहुत रुहानी स्ने से चलना है कभी भी लून पानी नहीं होना है बाबा का सपूत बच्चा बनना है एहिंकार में कभी नहीं आना है वर्दान समर्पन्ता द्वारा बुद्धी को स्वच बनाने वाले सर्व खजानों से संपन्न भव ज्यान का श्रेष्ट समे का खजाना जमा करना वा स्थूल खजाने को एक से लाख गुणा बनाना अर्थार्थ जमा करना इन सब खजानों में संपन्न बनने का आधार है स्वच बुद्धी और सची दिल लेकिन बुद्धी स्वच तब बनती है जब बुद्धी द्वारा बाप को जान कर उसे बाप के आगे समर्पन कर दो शूद्र बुद्धी को समर्पन करना अर्थार्थ देना ही दिव्य बुद्धी लेना है स्लोगन एक बाप दूसरा न कोई इस विदी द्वारा सदा वृद्धी को प्राप्त करते रहो ओम शान्ती स्लोगन एक बाप कर दो